हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टियो ओन चैनल आर जे मधुरा, बहुत बहुत स्वागत है दिल से, आपका, आपके खुद के चैनल पे कई लोग ऐसा समझते है, इदर दर से सुन लेते हैं, कुछ पढ़ लेते हैं, कुछ वर्डस से उनको इन्फ्रेक्शुएशन हो जाता है, कुछ शब्दों से अट्रक्शन हो जाता है और वो ऐसा मानना शुरू कर देते कि वो एक karmic relationship में है पर क्या आपने कभी ये जानने की कोशिश की है कि सच में आपका relationship karmic है भी या नहीं कि बस यूँई एक word का आपको एक fancy आपने ले लिया तो अपने relationship को karmic मान लिया मैं आज जो कुछ भी आपको इस वक्त बता रही हूँ उस सब से अगर आपका relationship match करता है तो आप definitely कार्मिक relationship में हैं और आज की reading बिलकुल आपके लिए है क्या होता है कार्मिक relationship ये एक ऐसा संबंध है जब आप अपने कार्मिक partner को पहली बार देखते हैं वो आपको पहली बार देखते हैं आप दोनों का instant connection एक दूसरे से हो जाता है instant infatuation, instant crush, instant connection आपको feel होता है जो फिर आपको लगता है कभी खतम होई नहीं सकता ये इस तरह का relation है कि आप ना साथ रह सकते हैं ना एक दूसरे से अलग हो सकते हैं ये relationship की बहुत सारी signs है, बहुत सारे symptoms है जिसको जानना और समझना आपके लिए जरूरी है ये decide करने के लिए कि आज की reading आपके लिए है भी या नहीं आपका relationship कार्मिक है या नहीं मैंने जो कुछ आपको अब तक बताया, अगर वो आपसे resonate हुआ अभी जो बताने जा रही हूँ, वो resonate होता है तो definitely you are in a journey of a karmic relationship और a karmic connection ये relationship में कुछ एक patterns होते हैं, वो बार बार repeat करते हैं कोई एक चीज है जो बार बार repeat होते हैं, जो सही नहीं होती जिसे हम पहचानने से मना कर देते हैं, चान बुझके क्योंकि हम उस relationship को खतम नहीं होने देना चाहते हैं ये relationship selfish होते हैं, एक person के लिए तो ये relationship होता है अपना सर्वस्वद दे देना, अपना सब कुछ खतम कर देना सामने वाले के लिए लिकिन जिसके लिए आप ये सब खतम करते हैं, उसके लिए ये selfish journey होती है उसे पता है उसे सब मिलने ही वाला है ये इंसान अपने आपको खतम करके मुझे खुश रखेगा एक परसन को ऐसा लगता है और एक परसन को दे दे कर भी संतोश नहीं होता है और एक को ले ले कर भी संतोश नहीं होता है ये ऐसा रिलेशन होता है जो कार्मिक होता है इसमें एक अजीब तरह का addiction होता है एक दुसरे का This relation is very passionate but it is full of trauma that you cannot handle अगर आपको इस सब science अपने relationship से match करती हुई feel हो रही है इस वक्त आपका relationship कार्मिक ही है इसमें कोई एक person दूसरे पर बहुत हावी रहता और control रखता है और जिसको control किया जाता है उसे मज़ा आता है उस ऐसे लगता है इसमें क्या है Let it happen आपको ये realizing ही होता कि ये चीज़ कितनी ज़्यादा खतरनाक बनती जा रही है आपके लिए इस relationship में In fact, आपको constantly एक दर लगा रहता है इस relation में कहीं मैं अपने person को खो ना दू वो person कभी जाएगा भी नहीं लेकिन आपको constantly insecure रखेगा ये feel कराके कि आप अगर ऐसा करेंगे तो आप उसे खो देंगे In fact, उसको भी dependency आप पर हो गई है आपके इतने ज़ादा अपने आपको कुर्बान करने की तो ये relationship बहुत ही parasitic होता है It's like parasites feeding on each other अगर आप इस तरह के relationship में हैं, इस symptoms को आप already पहचान चुके हैं Definitely आप karmic connection में हैं और ये reading बिलकुल आपके लिए है Cards में आपके सामने shuffle करूँगी इसलिए मैंने आपके लिए पहले piles बना दिये जिसे आप select कर ले Pile 1 is Queen of Cups Pile 1 Queen of Cups Pile 2 Emperor Pile 3 King of Cups Pile 4 The Empress जिस भी pile से आपका resignation easily हुआ, एकडम से हुआ उसे एक pile को आप select कर ले किसी भी वज़े से आपको लगता है आप से pile नहीं select हो रही इस वक कोई बात ने आप सारी readings देख ले, जिस pile से आपका सबसे ज़्यादा resignation हो, उस पूरी pile को आप अपनी pile समझ ले आपने अपनी एक pile select कर ली यह समझते हुए मैं reading स्टार्ट करती हूँ पाइल वान, क्वीन ओफ कप्स के साथ तो आएए फ्रेंड्स करेंगे ताकि हमको एक सही roadmap आगे समझ आए करेंगे इतने सारे कार्ड है तो ऐसको यहूं नहीं दिखा रही हूँ आप जितना देख पा रहे हैं मेरे ख्याल से आपको आईडिया आई जाएगा क्योंकि यह सब करते तो बहुत लंबा वीडियो हो जायता और अपलोड होने में भी बहुत टाइम लगता है कौन सी प्रॉब्लम है पहले हम यह देखते कि आपके रिलेशनशिप में जो बार-बार सामने आती है बार-बार रिपीट करती है ऐसी कोई प्रॉब्लम डेफिनिटली आपके रिलेशनशिप में है वो प्रॉब्लम है आपका एक लैक ओफ बैलेंस जो है रिलेशनशिप में बहुत क्लियरली दिख रहा है balancing नहीं है relationship में वो karmic है तो balance होगा ही नहीं तब ही तो वो karmic relationship है कोई balance नहीं है पता ही नहीं लगता क्या हो रहा है क्यों हो रहा है कुछ समझ नहीं आता आपको और एक जो equilibrium है relationship का वो हमेशा disturb रहता है emotional level पे disturb रहता है financial level पे, physical level पे आप दोनों इस relationship में खुश रहते ही नहीं है नाग पहले कभी थे हाँ, जब आपका instantly attraction हुआ था जब ही भी life में यह karmic relation का, यह तो अब मैं reading करती रहूँगी तो और भी बाते मुझे याद आती रहेंगी जो मैं आपको बताती रहूँगी कि जब कार्मिक relationship में एक इनसान होता है तो उसका attraction बहुत instant होता है सामने वाले से आपको वो person के बारे में दो बार सोचना नहीं पड़ता कि आपको इसके साथ relationship में जाना है या नहीं आपको लगता बस यह ही है love at first sight बहुत ज़ादा possible होता है कार्मिक relationship में one-sided love भी बहुत ज़ादा होता है एक side को बहुत love होता है और दूसरे side को सरफ attraction होता है infatuation या crush होता है यह बहुत ज़ादा possibilities होती है कार्मिक relationship में तो इसलिए जो आगे चलकर आपको realize होता है इसमें balance ही नहीं और आपके relationship में तो बहुत ज़ादा lack of balance है emotional level पे physical, financial आपको लगता है severe exploitation आपका हो रहा है इस relationship में आपको कुछ भी कुछ भी नया हो life में कोई फर्क ही नहीं पढ़ता आपको लगता है जैसी life है चलने दो यार क्या नया क्या पुराना जैसे एक उमंग होती है ना इंसान में एक relationship को लेकर life को लेकर एक situation को लेकर आप में ऐसे कोई उमंग ही नहीं बची है आप बिल्कुल ठहर से गए हैं आप रुक से गए हैं अपनी life में जिस point पे हैं बस वहीं अटक गए हैं कुछ आपको सूचता ही नहीं करूं क्या करूं क्योंकि relationship में आपको balance नहीं feel होता अपने person से जो आपको तवज़ो चाहिए जो importance चाहिए जो care चाहिए जो प्यार चाहिए वो मिल ही नहीं रहा लेकिन आप उसके बिना रह भी नहीं सकते यह सबसे बड़ा problem है कार्मिक relation का आप यह सब समझ रहे हैं कि यह person इतना आपको control कर रहा है कि आपको एक burden लगने लगा है आप जानते ही सही नहीं है आपको यह science बहुत बार दिखी है relationship में आपको कितने लोगों ने शाहिए समझाया भी है आपके बड़े बुजर्ग दोस्त जो समझदार हैं आपसे ज़ादा बहुत बाहर बार आपको समझाया है कि यह relationship में balance नहीं है यार आप आँखे खोलो लेकिन आपने कभी ध्यान ही नहीं दिया क्योंकि आपको देना ही नहीं है यह karmic relation है आप देना भी चाहेंगे तो आप नहीं दे पाएंगे क्योंकि पुद्रत चाहती है कि आप इस चीज को face करें आप इसमें से गुजरें आप इसको भुखतें तो आपके आँखों के सामने ही हो रहा है कोई ऐसा नहीं कि आपके person आपसे छिपके कुछ करते हैं जितना कलब लो कुछ भी कर लो तो आपको कई लोगों ने guide भी किया आपकी आँखे कोलने की कोशिश भी की है कि जागो ये relationship आपके लिए ठीक नहीं है आप बहुत ज़ादा आप खुद को ही भूलते जा रहे इस relationship में आपका जैसे कोई वजूद ही नहीं बाकी है यकिन आपने कभी सुना ही नहीं इस बात को ये relationship आपको क्या सिखाना चाहता है ये देखते हैं ये relationship कार्मिक relation जब बनता है तो वो आपको कुछ message देना चाहता है आपको कोई बात से एक जिन जोड़ना चाहता है कि अब बस करो अगर आप अपने कर्म को यहां रोग दोगे तो आपकी life बहतर होगी अगर आप ये बात को समझ लेते हैं तो ये karmic relation जो आपको कुछ सिखाने आया है आप वो बात को सीख भी लेते हैं और उस relationship से निजात पा लेते हैं और धिरे-धिरे आपकी life stable होनी शुरू हो जाती है लेकिन जब आप ये बात को नहीं सुनना चाहतें नहीं समझना चाहतें तो जो चल रहा है वो ही चलता रहेगा आपकी life में ये relation आपको सिखाना ये चाहता है कि life में अगर ऐसी situation होती है जैसे आपकी life में इस वक्त है न कि आपको ये पता भी है कि जो है वो सही नहीं हो रहा पर आप उसमें से बाहर आना नहीं चाहतें तो ये relation आपको ये बात सिखा रहा है कि देखो, आगे देखो beyond, see beyond yourself see beyond the person आगे दुनिया है तुमारे उसमें से ढूंडो, उसमें से समझो कैसे लोग हैं जो सही है क्योंकि जब इनसान गलत होता है आपको सही का समझ आना जरूरी हो जाता है अगर आप गलत को ही सही समझने लगेंगे क्योंकि आपकी आखों में और दिमाग पे परदा पड़ चुका है आप जानते हैं ये relationship आपके लिए आपकी health के लिए emotional health के लिए, physical health के लिए, financial health के लिए सही नहीं है पर आप आखे खोल कर देखना ही नहीं चाहते जबकि ये relation आपको ये सिखा रहा है कि आगे देखो, बहुत लोग हैं, दुनिया भर हैं, आगे आपके ऐसे लोग हैं, जो आपको एक अच्छी life जीने के लिए प्रेरित करेंगे पर आप देखना ही नहीं चाहते हैं आप मुर कर जाना ही नहीं चाहते हैं आपको ये ही situation अच्छी लग रही है इस वक्त और अगर आप इस message को समझ लें कि आगे देखो, जैसे कि ये card है जैसे आप देखी रहे हैं याँ से, ये card है कि दूर हो जाओ, जिस relation में आप हो बहुत भुगत लिया, आपने अपने कर्म का जो चुकाना था ना, हिसाब वो कर लिया है, पूरा हो गया क्योंकि आज अब ये वीडियो आप देख रहे हैं आपको कोई ना कोई indication मिल रहा है कि प्लीज अवेक, अवेकन यॉरसेल्फ अपनी आत्मा को जिंजोडो, जागो और इस relationship में जो नुकसान उठा रहे हैं, उसको समझो लेकिन अगर आप समझ लें, कि दुनिया में आगे देखने से और भी बहतर इंसान बैठे हैं और भी अच्छे अच्छे लोग हैं, जो आपको आगे अब और बढ़ने में जो आपको भुगतना था, अपने भुगत लिया, अपना हिसाब चुका दिया कार्मिक रिलेशन का मतलब ही होता है, कोई पुराना हिसाब इस इंसान को आपने चुकाना है और जब आप ऐसी चीज़ों को जब अवैर हो जाते कि कुछ गलत हो रहा है और आप इन चीज़ों को जब देखते हैं, समझते हैं, उसके बाद भी अगर उसको continue रखते हैं तो यहां तो आप सच बोलो तो मुर्ख होते हैं, यहां तो फिर अभी आपको और अपने कर्मों का हिसाब चुकाना है लेकिन जब आप इस तरह की चीज़ों को देख लेते हैं, समझ लेते हैं, और अपने आपको pull back करते हैं, strongly खड़े होते हैं तो आपकी life improve होने के नए नए रास्ते धूंडी लेती है तो यह relationship आपको जिन जोड रहा है, आपको समझा रहा है कि आगे देखो दुनिया में बहुत कुछ अच्छा है आपके लिए ऐसे लोग हैं जो रा देख रहे हैं, दूर हो जाओ इस relationship से आगे बहुत अच्छा future आपके लिए वेट कर रहा है यह relationship आपको कुछ नहीं दे रहा कई कार्मिक relation में यह तो सिर्फ physical exploitation होता है financial और emotional इत्ता नहीं होता कई relationship में emotional exploitation जादा होता है, physical और financial इत्ता नहीं होता लेकिन आपके relationship में तो कोई भी balance ठीक नहीं है हर तरह से आप चुका चुका के ठकते जा रहे हैं आपसे burden उठाया नहीं जा रहा, फिर भी आप उठा रहे हैं क्योंकि आप अपने आपको helpless फील करते हैं इस person के बिना ऐसे यह parasitic होते हैं इस relationship में एक person parasitic होता है वो आपके person है definitely उनको कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला आपकी क्या situation आप किसमें से गुजर रहे हैं आप emotionally deplete हो चुके हैं आप भी life में जैसे कोई नया पन ही नहीं रहा कुछ नया होता तो है लेकिन आपको लगता ही नहीं क्योंकि आपके दिमाग की जो एक गाड़ी है वो ऐसी अटकी हुई है कि आपको कुछ नया जैसे हर station जब train रुकती हमको लगता नया station आया आपको लगता है यह सब देखा हुआ है मैंने इतना ज़ादा आप used to हो चुके हैं ऐसे circumstances से आप में सारी आशा और इच्छा खतम कर दी है कुछ नया आपकी life में होगा यह सोचने की लेकिन ऐसा नहीं है अगर आज आप यह वीडियो देखकर यह realize करते हैं कि हाँ कुछ गलत हो रहा है आप कार्मिक relation में तभी तो आप यहां तक पहुँचे हैं वीडियो में अगर आपको यह बात realize हो रही है तो please उठिये, जागिये इस relationship में जितना आपने चुकाना था चुका दिया अगर आपने चुका दिया है ना तो आप अभी alert हो जाएंगे आपको सारे symptoms, सारी signs पता चल चुकी है आपके कार्मिक relationship की तो उठिये, आपको गुदरत, आपको angels एक message दे रहे हैं कि stand up, awaken yourself awaken your soul, see the world is beautiful, there are many good people waiting to show you what is a good life तो it's up to you अब आपको इसके बाद जागना है तो जागिये इस कार्मिक connection को यही खतम कीचिये, हो गया जितना आप कर सकते थे, आप से हो सकता था आपने कर दिया, no move forward this is what I can tell you pile 1 तो आपका reading जो है हुआ complete आपको समझ आ गया आपके relation में क्या issues हैं और कैसे आप इसमें से बाहर निकल सकते हैं अब हम लेंगे pile 2 the emperor अब हम लेंगे pile 2 the emperor अब हम start करेंगे pile 2 की reading the emperor in case आपने introduction नहीं सुना तो प्लीज पहले introduction जरूर सुनिए इससे आपका जो insight है इसकी जो information है वो और भी जादा आपको मिलेगी जो कार्मिक relationship पे मैंने आपको बताईए तो प्लीज introduction जरूर देखिए इससे आपको और भी clear idea रहेगा कि इस reading का purpose क्या है कर्या है झाल झाल पाइल तू ध्यान से सुनिए मैं आपको कार्ड से दिखा पाऊंगी वैसे मैंने कोशिश की आपको सारे दिखी रहे होंगे कार्ड इतने सारे कार्ड है मैं जब शफल करती हूं तो इतना टाइम नहीं रहता मेरे पास बहुत वीडियो लंबा हो जाएगा तो पाइल तू दे एंपरर कौन सी प्रॉब्लम है पहले हम यह डिसकस करते हैं जो आपके रिलेशन्शिप में बार-बार आती है लेकिन जैसे आप उसको नजर अंदाज करते हैं वो प्रॉब्लम यह है कि आपकी तरफ से तो पूरी एनरजी आपने लगाई है इस रिलेशन्शिप पे आपसे जो बन पड़ता है खुद के साथ आप इंजस्टीस करके इस रिलेशन्शिप को जितना हो सके आप देते हैं अपने जो भी आपके पास जो कुछ भी आपके ल है देना आप इस रिलेशन्शिप में देते हैं कोई सवाल आपने नहीं किया आपकी तरफ से कभी कोई कोश्चन ही नहीं उठा जैसे कोई भी इंसान एक पूछता है ना सामने वाले से कि मेरे इतना सब करने पर भी अब तुमको तकलीफ किया है मुझसे आपने ये तक भी नहीं किया रिलेशन्शिप में इतना आपने अपने साथ भी इंजस्टीस बहुत की है जानते बुचते आपने खुद के साथ ब आपके पर्सन को ही सब कुछ होना चाहिए अच्छा, सब अच्छा मिलना चाहिए आपको चाहिए जितनी भी इसके लिए कुर्बानिया देनी पड़े आप देते हैं, खुशी से देते हैं कोई यह शायद रियलाइज ही नहीं होता, आप जो कर रहें, वो गलत भी हो सकता है. Six of Cups, you just know how to give and what to give, and keep on giving and giving. आपके दिमाग में यह सवाल नहीं खड़ा होता कभी, कि यह सब हो क्या रहा है आपके साथ, आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? उधर आपके जो person है, उनका जो देखती हूँ अगर मैं reading में जो एक behavior, it's okay, अगर तुमको मुझे देना है, तुम्हारा problem है, मुझे वो दिखता है उनका attitude, उसमें मैं क्या करूँ, मैंने थोड़ी मांगा, यह ऐसे ही लोग होते हैं, कार्मिक relationship में एक person ऐसा ही होता है, जो exploiter ह होता है, जो आपका सामने वाले का exploitation करता है, उसका attitude यही रहता है relationship में, तुम कर रहे हो ना, अपनी खुशी से करो, मैंने कब मांगा, यह मुझे नहीं मांगते, यह आपको कभी नहीं कहेंगे, मुझे यह दो, कहने वाले कहते भी हैं, पर ज़्यादा तर आप ऐसे relationship में एक समझ आ भी जाता है, वो क्या कह रहे हैं, बिना शब्द के यूज किये, और आपको वो करवा भी लेते हैं, फिर शायद एक stage आता है, जब आपके आसपास वाले, आपको चाहने वाले, जब आपको aware करते होंगे, तब शायद आपके मन में आता होगा, एक बार देख तो क्योंकि आप जैसे नेचर के हैं, मुझे लगता नहीं, आप खुद से ये कभी फील करेंगे, कि आप कुछ गलत कर रहे हैं, आपको लगता है, आप रिलेशनशिप में जितना निचावर हो रहे हैं, जितना सामने वाले को दे रहे हैं, या आपका धर्म है, आपकी कर रहा है ना, उस परसन के लिए खोल कर रख दिया है, और वो परसन का एटिट्यूट देखो, तो मुझे हसी आती है, सच में आपके दिमाग पर, कि वो आपको यही शो कर रहा है, तो मैं क्या करूँ, वाट कैना आई डू, यू आ गिविंग, बिकॉस यू फिल हैपी बा कि आप कर भी रहे हैं, और उस परसन को इस बात से फर्क भी नी पढ़ रहा, जबकि वो सब कुछ एट भी रहे हैं, फर्क भी पढ़ रहा, ऐसा आपको दिखा रहे हैं, क्योंकि ये लोग समझ आते कि आप इतने वीक हो चुके उनके सामने, कि आपसे वो जितना भी लेते नहीं है, तो ये कर्म का जो एक साइकल है ना, ये आप को ज़्यादा ही ढो रहे हैं, आपके दिल को तकलीफ होती होगी, और आपके दिल से ज़्यादा मुझे लगता है, आपके कोई चाहने वाले हैं, आपके लोग, आपके रिलेशन में कोई ब्रदर, सिस्टर, पैरेंट जो आपको ये अहसास दिलाता होगा बार-बार, कि जरा देखो तो सही किस तरह के रिलेशन्शिप में हो तुम, तो शायद आपको लगा कि देख ही लूँ आज ये रिडिंग, लेकिन अगर आज आप ये रिडिंग देख रहे हैं, आप इस बात को समझ रहे हैं, आपने स् आपको बहुत कुछ समझ आया होगा कि अब आपको क्या स्टेप्स लेने हैं, ये रिलेशन्शिप आपको सिखाना चाहता है, कि अब थोड़ा रुखिये, आपको कह रहे हूँ मैं, आप थोड़ा रुखिये, थोड़ा इंट्रोस्पेक्शन कीजिए, जो गया वो गया, आ ये नहीं कह रही हूँ ठीक in the sense, अच्छा हुआ, अब ठीक है, क्या कर सकते हैं, वो आपने अकलमंदी नहीं अपनी इस्तमाल की, आँखो पे पट्टी बान दी, आपने अपने आपका अपना वेल मेंग ही नहीं देखा, सामने वाली की बस खुशी को देखा, तो अब आप लेकिन अब आपको जो आपके angels हैं, आपको जो guide कर रहे हैं, जो भी आपका एक रास्ता clear करना चाहते हैं, angels को आपको ये समझा रहे हैं, कि जो गया, जो गया, ठीक है, कोई बात नहीं, उसको जाने दो, लेकिन अप थोड़ा सोचो, थोड़ा जागो, थोड़ा आप बैठ अपने साथ अन्याय करके सामने वाले को खुश करना क्या हां की justice है खुद के साथ अब तो उठो अपने emotions पर काबू पाओ और धीरे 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 आप देख सकते हैं cups का बहुत जादा आपकी reading में एक बार मैं देख लूँ येस आप में से आपके person ये आप में से कोई एक cup water sign से हो सकते हैं ऐसा मुझे reading से दिख रहा है water या फिर air air या water sign क्योंकि एक cups और दूसरा sword बहुत जादा influencers का आपकी reading में तो आपको ये समझा रही है nature, गुदरत, आपके angels के जागों बहुत लुटाया आपने अपने आपको, अपने emotions को आपने अपनी कदर ही नहीं की ये तो सबसे बुरी चीज है कि आप relationship में दो लोग हैं और एक इंसान है जिसकी कोई कदर ही नहीं है और ये जानते हुए कि उसकी कदर नहीं है वो अभी भी ये feel कर रहा है मैंने किया किया इस relationship में इस इंसान के लिए अपने तो कि वो आपको बीना कहे ऐसा constantly feel कराते तब भी तो ये कार्मिक relation है तो अब आप उठिये, जागिये आपको guidance मिल रहा है, उससे सुनिये तो आपका ये जो कर्म का लेना देना है यहीं खतम हो जाएगा और आपकी life और जादा improve होगी इन emotions में से धीरे-धीरे खुद को बाहर निकालिए बहुत अच्छी life आपकी इंतजार में बैठी है ऐसा नहीं है कि आपका कर्म अभी खतम नहीं हुआ, कब खतम नहीं होगा जब आप यह सब देखकर समझ कर भी फिर भी वही तरगे से जीना चाहेंगे तो आपका कर्म खतम नहीं हुआ आपने समझ लिया यह जो पुद्रत है यह आपको opportunity इस तरह से देती है कि आपको शो करती है एक flashlight की तरह उसमें आपने रास्ता देख लिया तो देख लिया फ्लेशलाइट तुरंद हट जाएगी फिर अंधिरा हो जाएगा तो जो फ्लेशलाइट पड़ती है आपको तभी aware हो जाना चाहिए कि आपको अब क्या step लेना है तो जो आपका गया सो गया angels आपको यह ही कह रहे है अब धीरे धीरे इन emotions को और जाया मत करिये इस relationship पे अपने आपको समेट ये gather yourself, gather your elements, gather your emotions and start moving forward slowly and gradually बहुत अच्छी life आपकी राह देख रही है बहुत अच्छी life है आपकी future में अगर आप इस वक्त इसमें से बहार आ जाते हैं क्योंकि इस relationship में आपने खुद के साथ ही बहुत जादा इंजस्टीज की है बहुत जादा मतलब आप ही जानते होंगे आपके साथ क्या क्या हुआ इस relationship में मैं तो सरफ एक कार्ट के जरीए जितना देख पा रही हूँ उतना बता रही हूँ आपको कि आपने खुद के साथ अन्याई किया है भरपूर अन्याई किया है सिरफ उस इंसान को कुछ करने के लिए इतना कुछ दे दिया है अपना सरवसवज जिसे बोलते हैं आपने सब कुछ उसे दे दिया है भंधारे में जैसे बोलते हैं दे देना उस तरह से और उस इंसान को कोई रत्ती भर भी फर्क ने पड़ता वो अभी भी मस्ती से जी रहा है उसको और बलकि उसका तो attitude मुझे ऐसे दिख रहा है कि जो तुमने दिया अपनी कुशिय से दिया मैंने थोड़ी मांगा था तो don't make me answerable कही ना कही आपको किसी ने realize करवाया है तभी आप इस वक्त ये reading देख भी रहे हैं तो please उठिए जागिए अपने आपको control कीजिए मत अपने आपको इतना lightly low मत अपने emotions को इतना बेकदरी मत करो अपने आपकी, अपने emotions की बहुत जरूरी है आपने चीजों को बचा लो जो आपके पास है आगे life में बहुत अच्छी phase आएगी आपकी बहुत अच्छा आपका future है जिसमें आपको ये सब काम आएगा जो आज आपके पास है आपकी जो अच्छा ही है वो अच्छे इंसानों के लिए रखिए ना कि ऐसे लोगों के लिए तो pile 2 आपका reading हुआ complete आपको idea आई गया अब किस तरह की कार्मिक connection में इस वक्त है अब हम लेंगे pile 3 king of cups अब हम लेंगे pile 3 king of cups अगर friends आपने introduction नहीं सुना तो please एक बार सुन ले ताकि आपको और भी जादा clear information मिलेगी ये reading का मकसद क्या है purpose क्या है और इसमें से आपको कैसे खुद को safe रखना है pile 3, king of cups घर कैसे आईए एनिलाइज करते हैं आपकी रीडिंग को आपकी रीडिंग से जो एक चीज एकडम आईज को कैच करती है वो ये कार्ड है मैं अलड़ी आपको बता चुकी हूँ टाइम कॉंस्ट्रेंट के लिए मैं आपको सारे कार्ड दिखा नहीं सकती है इस तरह से अरेंज किया कि आपको दिखे और मैंने तो पाइल 3 और 4 के लिए अलग डेक यूज किया है ताकि रीपीट ना हूँ एनरजी लेकिन अलग डेक के बावजूद आपका पाइल 2 से बहुत स्यादा सिमिलारिटी मुझे दिख रही है काफी कार्ड आपके पाइल 2 की तरह रिपीट हो रहे है तो आपका जो हार्ट ब्रेक है वो बार बार हुआ है इसके बावजूद भी आपको होश नहीं आया कि रिलेशन्शिप सही नहीं है आपके लिए यह जो पर्सन है जिसके लिए आप यह रीडिंग देख रहे है कार्ड से मुझे एक आइडिया आ रहा है कि इनको आपके अलावा भी और जगा पे दिल लगाना पसंद है और शायद यह बात आपको शायद क्या दिखी रहा है कि आपको बार बार इस बात का सबूत मिला है कि इस रिलेशन्शिप में आपके दिल को निचोड लिया गया है इसे निचोड़ा गया है हर emotion को निचोड़ लिया है लेकिन फिर भी आप जैसे बाज नहीं आना चाहते आपको अभी भी उसी person के साथ रहना है इतनी helplessness क्यों आप अपने अंदर लाते हैं कि toxic relationship से बाहर निकलना आपको गवारा नहीं आप लोग यह नहीं सोचते कि आगे future में आपके जब बच्चे होंगे मान लोगर आपकी marriage नहीं हुई है अगर आपके बच्चे होंगे तो आप क्या देंगे उसको बच्चों को ऐसे एक relationship के जरीए और अगर आपकी marriage हो चुकी है तो कम से कम आप इत्ता तो कर सकते है जो बिगडा सो बिगडा आगे तो life ठीक रहे आप अपने आप पर तो ध्यान दे अपने dreams को तो पूरा कीजिए उसको जो करना है करने दो फिर या तो walk out करो ऐसे relations से अगर यह resonate होता है आप से और अगर नहीं walk out करना चाहते तो अपनी गरीमा को अपनी self respect को तो बचा के रखी है इस इंसान के nature से तो मुझे दिख रहा है कि उसके लिए आपका दिल दुखाना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है पर वो औरों को तकलीफ नहीं दे सकता या दे सकती आप उनके लिए कहीं भी priority list में मुझे दिखी नहीं रहे और आपके लिए वो इनसान तो भगवान के बराबर का है शद भगवान से उपर ही है तब ही आप अपने दिल को इस तरह से उसके सामने धर दिया है कि वो दिल को लात मारते रहे उसके उपर से चल के निकल जाएं आपको फरक ही नहीं पड़ता आपको अभी भी ये person चाहिए उसको खुश रखना है आपका धर्म है हो सकता है आज आप ये reading देख रहे हैं तो आपको ये awareness आई हो कि आपको अब इस karmic connection को खतम कर देना चाहिए अब कार्मी connection को खतम करने का मतलब ये नहीं कि आप divorce ले ले आप separate हो जाएं अगर आप married हैं लेकिन आप अपने आपको अपने जो ways है ना उसको separate कर लो उसको जैसे चलना है वो चले आपको life में अच्छे तरीके से ही जीना है अपने आपको detach कर लो it's like being connected to everything yet detached from everything ये इंसान को आपके अलावा भी खुश करने वाले occupy करने वाले रखने वाले बीसी रखने वाले बहुत सारे और भी reasons है factors है लेकिन आपके लिए तो दुनिया इसी से शुरू होकर इसी पर खतम होती है ये दिखता है reading में जो कि सही नहीं है आपकी well-being के लिए आपकी मानसिक सेहत के लिए शाररिक सेहत के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है आपके reading से मुझे आपके life में financial कोई problems as such नहीं दिख रहे लेकिन emotional health आपकी बहुत बिगाड के रखी है इस इंसान के इंसान ने वो साफ दिख रहा इस reading से मुझे आपकी life इतनी फाल तो नहीं है दोस्तों आप अपनी life को जो इतना taken for granted लेते हैं एक उसरे इंसान के खातिर कुछ खोश लाइए कुछ सोचिए आप अपनी आगे वाली generation आपके बच्चों को कहा ये दिखाएंगे ये सिखाएंगे आप इस तरह के examples उनके सामने set करेंगे कि वो भी कही ना कही अपने आपको कमजोर मैसूस करें अगर आप इसमें से disconnect नहीं हो सकते कोई बात नहीं किसी भी वज़े से लेकिन अपनी life को strong कीजिए अपने आपको strong कीजिए अपने रास्ते को separate कर लीजिए अपने life को नहीं करना कोई बात नहीं अपना रास्ता जो है थोड़ा change करिए अपने आप पर तवर्जोर दीजिए अपने दिल को इस तरह से कोई तोड़ फोड़ के रख दे आपको इतनी हिम्मत नहीं होने चाहिए किसी की आपको angels कहना चाहते हैं आपको guide करना चाहते हैं कि ये मत सोच सोच के आप खुश हो कि जो है आपके पास जो था आपके पास वो भैतरीन था जो आगे होगा वो अच्छा नहीं होगा ऐसी सोच मत रखिए कि जो है या जो past में था ये person ही ये सबसे अच्छी चीज है आपके लिए और जो future में होगा वो अच्छा नहीं होगा यहां मुझे एक बात याद आती है आपने बहुत बार सुनी होगी जो यहां अपलाए होती है कई बार हम इतने toxic relationship में अपने आपको महफूस समझने लग जाते है safe समझने लग जाते है उसकी reason ये है उसकी वज़ए ये है कि जाना, माना, दुश्मन अच्छा है एक अंजान दोस से कई लोग ऐसा मानते है कि जो इनसान की दुश्मनी की हद आपको पता चल गई तो आपको safety लगती है आपको लगता है कोई नया इनसान होगा उसकी दोस्ती तो अंजानी है आपके लिए पता नहीं हो क्या करें, क्या ना करें ऐसी ये डर से हम abusive relationship में abusive emotions के साथ जीते ही रहते हैं that I am more comfortable with a known enemy than an unknown friend don't do like that ऐसा मत करिए अपने साथ इतनी ज्यादती मत करिए आपकी आने वाली generation पर इस बात का बुरा असर पड़ेगा आप चाहते हैं आपकी अगर daughter आती है और अगर already है कोई भी situation में वो यही चीज़ सिखे आपका son है तो यही चीज़ सिखे कि उसको भी abusive relationship को accept करना चाहिए किसी भी वर्ज़से अगर आप नहीं separate हो सकते तो आप strong तो हो सकते separate होना ही हर बात का solution नहीं होता अरबात strong होना तो आपके अपनी मर्जी है आपकी अपनी हिम्मत है वो तो आप कर सकते हैं आप strong बनिये आगे future में बहुत अच्छा सब होगा आपके साथ लेकिन अगर आप जाग जाएंगे तो इसके बाद भी अगर आप नहीं चागते तो बहुत भारी नुकसान आप और अगर आप married हैं तो आपके बच्चे इसका बहुत भारी नुकसान उठाएंगे नुकसान उठाना ऐसा नहीं होता कि जान खो देना पर emotional नुकसान उठा सकते हैं तो please अपने आपको भोश में लाइए आपके दिल के साथ आपके दिमाग के साथ इस तरह का कोई खिलवार कर रहा है कोई games खेल रहा है उसे मत खेलने दीजिए आप अगर इस stage पर है कि इस relationship से अलग हो सकते है separate हो सकते हैं तो हो जाएए कोई हर्स नहीं है अब यह आपके बच्चे नहीं हुए अगर आपकी शादी नहीं हुए आपके पास अभी भी मौका है अपने आपको strong इंसान की तरह groom करने का तो opportunity को use कीजिए और अगर आप इस तरह के karmic connection में है जहां आपकी marriage भी हो चुकी है तो भी कोई बात नहीं strong बनिये अपना रास्ता बदल ले जाना आप दोनों को एक ही मनजिल पे है पर उसको इस रास्ते से जाने दे आप इस रास्ते से चलिए इतना आप जरूर कर सकते हैं जिसकी वज़े से आपके जो और family members है उन पर बुरा असर ना हो आप से वो ऐसी बाते ना सीखे कि उनका जैसे कोई वजूद ही नहीं है किसी relationship में प्लीज दोन्ट सेंड अक्रॉस दिस मैसेज तो योंगर जेनरेशन अगर आप इस चीज से बाहर आ जाते हैं स्ट्रॉंग हो जाते हैं आपको कंट्रोल में ले लेते हैं तो आपकी लाइफ और फीचर बहुत अच्छे हैं वरना आप देख सकते हैं दर कैन बी लॉट्स ओफ दिस्ट्रक्शन इमोशनल दिस्ट्रक्शन इन यॉर लाइफ बहुत इंटेंस रीडिंग था आज का तो पाइल 3 का भी रीडिंग हुआ कम्प्लीट पूरी गाइडन्स के साथ आपको ये रीडिंग मैंने दी है जो इंजल ने मुझे जो कुछ भी मुझसे बुलवाया मैंने आपको का है ताकि आपकी सेफटी पूरी-पूरी रहे अब हम लेंगे लास्ट पाइल फॉर टुड़े दा एंप्रेस आएए अब हम लास्ट पाइल को एक्स्प्लोर करते हैं उसको एनलाईज करते हैं और अगर आपने इंट्रोड़क्शन नहीं सुना तो प्लीज जरूर सुनिए क्योंकि इसमें बहुत कुछ मैंने बताया है कार्मिक कनेक्शन्स के बारे में इससे आपको गाइडन्स और भी क्लियरली मिलेगी अपनी पाइल को देखने के बाद अपनी रीडिंग को सुनने के बाद पाइल फोर अब हम आपकी रीडिंग स्टार्ट कर रहे देंप्रेस स्टार्ट कर दोर कर रहे स्टार्ट कर रहे अपनी पाइल अब हाँ आईए देखते हैं आपके लिए क्या कह रहे हैं क्या मैसेज़ दे रहे हैं आपकोके कार्मिक रिलेशनशिप के बारे में फािल 4 एम्परेस आपकी जो रिलेशनशिप में रिकर्णिंग एक जो प्रॉब्लम है वो यह है कि आपको कॉंस्टेंटली इस रिलेशनशिप में आप जो कुछ भी देते हैं जो कुछ भी करते हैं आपको यही feel करवाया जाता है कि पच्चता हो तुमने कुछ नहीं किया और आप इस बात ko मानकर पच्चताते भी हैं आपको लगता है यह इनसान जिसके लिए आप पच्चता रहे हैं जहां आपको बिल्कुल पच्टानाने चाहिए, आपके कुछ भी करने के बाद आपको यही मैसेज दिया जाता है, चाहे बोल कर नहीं, लेकिन इस तरह से फील करवा के, कि तुम पच्टाओ, आपको, आपने देखा हो का कार्मिक रिलेशन में, यह बहुत रेरली मैंने देख आज इस पाइल में आया है, कि आप सब कुछ करके भी कॉंस्टेंट पच्टा रहे होते के, अरे मैंने कुछ किया क्यों नहीं इस रिलेशन्शिप के लिए, यह तो बहुत रेरली कार्मिक रिलेशन्शिप में देखा जाता है, जो कि आपकी रिडिंग में आया है, आपको बिना कुछ कहें, इस तरह से आपको ट्रीट किया जाता है, आपको आपका परसन इस तरह से फील करवाता है, कि आप कॉंस्टेंट पच्टाते ही रहते हैं, I am not a good partner, मैं इस रिलेशन्शिप के लिए कुछ नहीं कर रहा है, जो हो रहा है यह तो यही परसन कर रहा है, मतलब जो अच्छा हो रहा है, वो उस परसन पर आप उसका क्रेडिट देते हैं, और कुछ भी आप अच्छा करें, गलत तो खेर आप कम ही करते होंगे, आप कितना भी अच्छा करें, आपको constantly यही फिल करा जाता है, कि regret करो, पच्टाओ, प्लीज पच्टाओ, आपने कुछ किया आई नहीं इस relationship में, और आपकी इस पच्टाने का सामने वाला person भरपूर फायदा उठाता है, उसकी energy जो है वो बढ़ती है, आप जब वीक होते हैं, आप जब पच्टा रहे हैं, उसकी जो energy है वो rise करती है, क्योंकि आप उसे power दे रहे हैं, कैसे power दे रहे हैं, आप relationship में कुछ नहीं कर रहे हैं, सारही जो relationship की जिम्मेदारिया है, वो person उठा रहा है, तो आप उसको जाने जाने इस तरह से credit देते हैं, कि वो person तो मस्त मौला बनके घूमता है, मस्त मलंग बनके घूमता है, उसको पता है, कि वो आपको exploit कर रहा है, लेकिन आपकी बेवकूफ person जो है, सामने पूरा तूट चुका है, हर बग गिल्ट में, पश्तावे में रहता है, कि वो कुछ करी नहीं पा रहा है, और इसलिए दूसरा person एमपावर होता है, उसको तो relationship में सब कुछ मिल गया, उसको इज़त मिल रही है, गलत करने की भी इज़त मिल रही है, इस तरह क नहीं, आपको लगता ही रहा, लंबे टाइम तक, that I have to do so much, I am not doing anything, आप अपना, सब कुछ खतम कर दो ना इस person के पीछे, फिर भी last में आपको ऐसा ही फिल कराएगा, औरे, किया किया, you have done nothing in the relation, और आप इस message को बहुत क्लियरली accept कर भी लेते हैं, यह आपकी सबसे बड़ी कुफी रही है, और आपको लगता है, जो कुछ भी इस relationship में डाला गया है, जो भी efforts किये गए हैं, यह तो इसी person ने किया, विचारे कितने अच्छे हैं, और आप इस तरह से behave करने लग जाते हैं, उनकी appreciation में, कि वो तो बस समझ लो, राज कर रहे हैं, relationship पे, यह जो root है, इसक problem है, आप सोचते हैं, वो कर ही नहीं पाते हैं, आपकी सोच पर ही आपका इत्यार ही नहीं है, control ही नहीं है, आपकी सोच पर, आपके person का control है, यह root cause है, इसकी वज़े से आप ऐसा करते हैं, कई लोग बोलते हैं, हम चाहा कर भी ऐसा कर नहीं पाते हैं, चाहा कर ऐसा कर नहीं आपके relationship में मुझे दिख रहा है आप चाहकर भी ऐसा सोच नहीं पाते हैं आपकी करने पे तो उनका control होगा ही आप वही करते हैं जो वह चाहते हैं आप सोचते भी वही है जो यह चाहते हैं बहुत unique आपका case है यह case ऐसा मैं मानती हूँ कार्मिक कनेक्शन में ऐसे कम से कम 2000 case मे एक बार ऐसा दिखता है जो आपकी reading में आया है कि सब कुछ करके भी पच्टा आप रहें और आपके करने के अलावा आपके सोचने पर भी आपके person का हक है control है you think what they like you do what they like is very much normal in almost many relations लेकिन thought पे तो अपना control होता है ना आपके तो सोच पे भी आपका control नहीं है वही चीज आप कितना भी कर लें आपको यह दोनों ही कार्ड सापकी जो मजबूरी है उसको दिखा रहें आपको सब कुछ करके भी सब कुछ देकर भी यही फील करना होता है कि मैंने क्यों कुछ किया नहीं है why I can't do anything for my person जबकि आपके जो person है वो मजब से इस relationship को enjoy कर रहे हैं आप में भी pile 3 की तरह tower card आया है repeat हुआ है आपको आपके angels यह message दे रहे हैं कि अगर अभी भी आपने अपनी आखे नहीं खोली क्योंकि आपके भी relation I am very happy touchwood मेरे किसी भी pile में ऐसा नहीं आया कि यह karmic connection अभी continue ही करना है आपके सामने ही मैंने cards shuffle किया आपके सामने ही reading की है so I am very happy कि मेरे सारी piles में एक ही message सब को मिला है कि आपके पास मौका है इस karmic relation से अपने आपको detach करने का अगर आप separate नहीं हो सकते तो आप अपने आपको detach कर लो ऐसे relationship से अगर आप शादी हो चुकी है बच्चे हैं आप नहीं disconnect कर सकते तो detach हो जाएगे कोई बात नहीं रहिए इस relationship में पर आप पर सिर्फ आपका अक्तियार होगा आपका हक होगा किसी और का नहीं आपकी सोच पे आपके action पे आपका हक होगा किसी और का नहीं ये conviction से अब आप इस relationship में आगे बढ़िए तो आपके लिए आपका जो last card इतना brilliant है magician आपकी life इतने नी बहतरीन होने वाली है आपके साथ जुड़े लोगों की life जिनसे मैं ये आपके person की बात ने कर रही है अब उनको छोड़ दे उनके कर्मों पे उनको छोड़ दे आपके साथ अगर आपके बच्चे या और भी लोग जुड़े हैं इस relationship की वज़े से उनके लिए बहुत ही अच्छा होगा अगर आप अपने आपको इस वक्त कंट्रोल में ले ले आपके पास मौका है अगर यह सब देखने के बाद भी आप continue करेंगे उसी तरीके से अगर यह resonate हुआ है आपसे और आप वही चीज़ को फिर से चलाते रहेंगे तो आपका तो कुछ नहीं हो सकता फिर मैं क्या वोलू लेकिन अगर आपने यह समझ लिया है इस रीडिंग से तो यह जो आपकी तबाही है आपके दिमाग की दिल की आपकी अस्तित्व की एक इंसान के इंसान होने पर भी उसका जब हक ना हो इतना बुरा तो कोई रिलेशन शायद ही होता है कार्मिक भी रिलेशन शायद है बुरे कई बार नहीं होते आपके रिडिंग में जितना मुझे दिख रहा है तो यह रिलेशन शिप आपको इससे पहले की पूरी तरह से उखाड के फैक दे आपकी शक्सियत को खतम कर दे आप प्लीज आगे बढ़िए आगे देखिए आप को क्लियर मैसेज मिल रहा है वरना आपके पास कुछ नहीं बचेगा सिवाए इमोशनल बैंक्रप्सी के आप देख सकते हैं फाइव आफ पैंटेकल्स इमोशनल बैंक्रप्सी के अलावा आपके पास नहीं तो कुछ नहीं बचेगा लेकिन अगर अभी आप में कार्स को यह परी सुक में बहुत अच्छा जीवन आपका आगे वेट कर रहा है लेकिन आपको यह बात को समझ लेना है कि यू हैव तो गेट आट ओफ इस टॉक्सिक रिलेशन्शिप तो फ्रेंड्स आज की रिडिंग हुई कम्प्लीट मैं बहुत फिर से एक रिक्वेस्ट कर रहे हूँ वैसे यह आप लोगों की लाइफ है आपकी जिंदगी है आपका पूरा हक है आप उसको जैसे भी जीए लेकिन यह जानने के बाद कि मेरे वीवर्स के साथ ऐसा कुछ हो रहा है वो ऐसे किसी सिचुएशन में है मेरी आपको सेपरेट ही कर लीजिए अगर आप इस तरह से आगे बढ़ चुके नहीं सेपरेट हो सकते तो अपने आपको डिटैज कीजिए आप को जाना चाहे दोनों को एक ही मनजिल पे जैसे कि मैंने पहले भी बताया पर अपने रास्ते अलग कर ले ताकि आप अच्छी तरह से जीवन जी पाएं आगे का लाइफ में बहुत कुछ है करने को कुछ नहीं गया जब जागे हैं तभी सवेरा है All the best to you my friends, take care, stay safe, stay happy, love to you all, bye-bye